ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो। हम चाहकर भी किसी व्यक्ति का बुरा नहीं कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद भी लोग हमारी अच्छाई का बार बार फ़ायदा उठाते हैं। हम कभी मन में किसी व्यक्ति के लिए, हमारे जिन व्यक्तियों ने हमारे लिए बुरा किया, हम उनके बारे में भी बुरा कभी नहीं सोचते हैं, लेकिन उसके बाद भी लोग हमारी अच्छाई का मिसयूज़ करते हैं और इससे हमें बहुत दुख पहुँचता है पहुँचता है और बहुत बड़ा हमारा लोग नुकसान कर देते हैं। इसके पीछे बहुत सारी वजह है, बहुत सारे ग्रह दोष देते ही हैं, लेकिन आज आप ये जानेंगे कि इसके पीछे मूल कारण क्या होता है। जब एक अच्छा इंसान हर एक व्यक्ति को अच्छे समझने की गलती करता है तो वहाँ से उसकी परेशानी शुरू हो जाती है। दूसरी बात यहाँ पर भी महत्वपूर्ण होती है कि वह कभी भी किसी को नहीं नहीं कह पाता है, ना नहीं कह पाता है कि मैं ये नहीं कर पाऊँगा। उसके मन में कभी ये भाव आता ही नहीं है। वो बहुत ज़्यादा सबकी परवाह करता है, उसे चिंता होती है, चाहे वो व्यक्ति उसका अपना क्यों नहीं हो, उसके बाद भी उसकी वो परवाह करता है कि नहीं सबका अच्छा हो, इसका भी अच्छा हो। और यही जो भाव है, इस भाव की वजह से जो हमारी परेशानियाँ हैं वो बढ़ती जाती है और हम बहुत ज़्यादा एक टेप में फंस जाते हैं। हम चाहकर भी खुद को नहीं बदल सकते, लेकिन बार बार लोग हमारी इस अच्छाई का फ़ायदा उठाते रहते हैं। कई बार लोग हमें आर्थिक रूप से तोड़ देते हैं, भावनात्मक रूप से हमें बहुत ज़्यादा नकारात्मक फील होता है और कई बार तो लोग ऐसी घटनाएँ हमारे साथ कर देते हैं कि जिसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते हैं। तो सबसे पहली और मूल बात है कि अच्छा होने की जो परिभाषा आपके मन में धारणाएँ बनी हैं उसे आपको बदलने की आवश्यकता है। अच्छा होने का यह मतलब नहीं कि हर एक व्यक्ति की मदद की जाए, हर एक व्यक्ति के बारे में सोचा जाए, किसी को ना ना कहा जाए। अच्छा होने का मतलब यह है कि हम किसी व्यक्ति का कुछ भी बुरा ना करें, बस इसके अलावा जो हमसे बने वो कर दिया और दूर हट जाए। यह नहीं कि हर एक व्यक्ति की समस्या आपकी समस्या हो गई, हर एक व्यक्ति की जो परेशानी वो आपकी परेशानी हो गई। अगर ऐसी स्थिति बार बार आपकी बनती रहेगी तो लोग तो आपका मिसयूज़ करेंगे, क्योंकि लोगों को तो पता है कि थोड़ा सा गिड़गिड़ाएंगे, थोड़ा सा बात करेंगे और ये हमें मदद कर देंगे, और ऐसे में आपकी परेशानियां बढ़ जाती है। तो जो बहुत ज़्यादा भावनात्मक होना भी बहुत ज़्यादा तकलीफदेह विषय है। दूसरा कारण यह भी है कि हम किसी व्यक्ति पर आश्रित हो जाते हैं कि वह व्यक्ति के बिना हम कुछ नहीं कर पाते, मतलब पूर्ण रूप से आश्रित हो जाना। तो किसी भी व्यक्ति पर आश्रित होना भी इस समस्या का एक बहुत बड़ा कारण है। तो किसी पर भी आश्रित होने से बचना है आपको। तीसरा एक मूल कारण आज के युग में एक बहुत ज़्यादा यह है कि व्यक्तियों के पास सही जानकारी, सही सूचना का अभाव होना। लोग आते हैं, सामने बात कर देते हैं, आप उन्हें सच मान लेते हैं बिना वेरिफिकेशन किए, बिना वेरीफाई करे, बिना थोड़ा सोचे समझे, और बस आप उनकी मदद कर देते हैं। कई बार वो मदद हमारे लिए ही घातक बन जाती है। तो यहाँ भी हमें सोचने की आवश्यकता है। और बहुत सारे जातकों के साथ इस तरह की समस्याएं भी सुनने में होता है कि वो चाह कर भी किसी व्यक्ति को ना नहीं कह पाते हैं। अगर उनके पास कोई वस्तु है, धन है, जो भी वो मदद कर पाते हैं, वो देने के लिए आतुर होते हैं। बेशक आप देने के लिए आतुर होते हैं, लेकिन जो व्यक्ति आपसे मदद मांग रहा है क्या वह पात्र है? पहले खुद से ये प्रश्न ज़रूर करें। दूसरा प्रश्न यह करें कि क्या ये मदद जो है वो खुद के मेहनत से कर सकता है, या ये हम पर आश्रित होकर हमारा मिसयूज़ करके हमारा फ़ायदा उठाकर अपना काम निकलवाना चाहता है? तो यह भी सुनिश्चित आपको करना होगा। इन बातों को अगर आप ध्यान देंगे, इन बातों पर अगर थोड़ा सा काम करेंगे, मैं आपसे वादा करता हूँ कि कभी भी कोई व्यक्ति आपकी अच्छाई का मिसयूज़ नहीं करेगा। इसलिए ना कहना सीखें और अच्छा और बुरा इस धारणा में आप न फंसें। कुछ वक्त के लिए लोगों को बुरा लगेगा आपके ना कहने में, लेकिन वो कई बार आपके लिए एक बहुत बड़ी समस्या से बच सकते हैं, क्योंकि हर अच्छा आदमी इस सबसे बड़ी समस्या से ग्रसित है कि उसके अच्छे होने का लोग मिसयूज़ उठाते हैं, लोग भावनात्मक रूप से उसे तोड़ते हैं, आर्थिक रूप से उसका नुकसान पहुंचाते हैं और फिर वो अच्छा व्यक्ति अपनी खुददारी में रह जाता है। ओम नमः शिवाय।